नमस्कार, आदाब। NewsClick के इस खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। इस बार का चुनाव वाकई अगर देखा जाए तो कई कारण हैं, कई पहलू हैं जिसकी वजह से ये अजीब चुनाव है, अभूतपूर्व है, बेमिसाल है। सबसे ज्यादा चुनौतियां हैं डेमोक्रेसी के लिए, संविधान के लिए, अवाम के लिए। विपक्ष ने इन चुनौतियों को, इन कंसर्न्स को लेकर पहले से लगातार कहा कि ये बहुत गंभीर चुनाव है। राजनीतिक कारणों से यह चुनाव इस देश के लिए, खासकर संवैधानिक लोकतंत्र के लिए चुनौतीपूर्ण है। लेकिन ये बात नहीं समझ में आ रही है कि जब चुनाव बिल्कुल कदम ताल कर रहा है, जब उसकी प्रक्रिया शुरू हो गई है, नामांकन की जो प्रक्रिया है वो भी चालू हो गई है, तब भी विपक्ष का बड़ा खेमा अभी भी वो गंभीरता नहीं दिखा पा रहा है जो गंभीरता जनता दिखा रही है, अवाम दिखा रही है। खासकर वे लोग जो मेहनत कश लोग हैं, जो परेशान लोग हैं, जिन्हें लगता है कि जो वायदे किए गए थे 2014 में, उन वायदों की छोड़िए, जो उनका हाल उस वक्त था उससे भी वो बेहाल हो चुके हैं। लोग तो ये भी कहने लगे हैं कि वो हमारे पुराने दिन लौटा दो। आखिर क्या वजह है कि इस चुनाव को अगर आप देखिए तो जिस तरह की यूनिटी सत्ताधारी दल अपने गठबंधन में दिखा रहा है, विपक्ष अपने खेमे में वैसी नहीं दिखा पा रहा है। सत्ताधारी दल से जो नाराज उसके गठबंधन के कई सहयोगी थे, जो छिटक गए थे, जो विरोध में उतर आए थे, उनको भी पटा लिया भारतीय जनता पार्टी ने, चाहे वो Assam में एजीपी हो या वो Uttar Pradesh में अपना दल हो। शुरू के दिनों में लगा कि एलजेपी भी कुछ सीटों को लेकर बिहार में परेशानी पैदा कर सकती है, लेकिन उसको भी पटा लिया। यहां तक कि अपने खाते की सीटें उनको दे दी, अपने हिस्से की सीटें उनको कुछ दे दी। सिर्फ और सिर्फ बिहार में उपेंद्र कुशवाहा की एक पार्टी है जो कि एनडीए में थी, वो बाहर रह गई और अब वो RJD के साथ वहां पर चुनाव लड़ रही है। लेकिन अगर पूरे आप सिनारियो देखें पूरे देश का, तो अपोजिशन, विपक्ष जो इस देश का है, शायद इस चुनाव की जो राजनीतिक गंभीरता है उसके मुतल्लिक वो अपना प्रदर्शन नहीं दिखा पा रहा है, जो सांगठनिक तौर पे, जो उसको गठबंधन के स्तर पर, मोर्चेबंदी के स्तर पर, दलबंदी के स्तर पर जो दिखाना चाहिए। लेकिन ये भी अजीब बात है कि जनता दिखा रही है।
सिविल सोसाइटी में वो चीजें दिख रही हैं, आम लोगों में वो बात दिख रही है। आप गली में, सड़क पर, चौराहे पर, चौबारे पर, चाय घर में, कॉफी हाउस में, मेट्रो में, ट्राम में, बस में, कहीं भी आप जाइए, जो लोग सत्ताधारी दल के समर्थक हैं वो अपनी बात कह रहे हैं और जो उसके विपक्ष में हैं आम लोग, वो खुलकर अपनी बात कह रहे हैं। ऐसा लगता है कि वो शिद्दत से चाहते हैं कि इस सत्ता के बदले एक बेहतर वैकल्पिक सत्ता का निर्माण किया जाए जो अगले पांच साल तक सरकार चलाए। भारत के जो चार बड़े राज्य हैं जहां सर्वाधिक सीटें हैं, उसमें Uttar Pradesh 80 सीटें हैं, Tamil Nadu उनतालीस सीटें हैं, बिहार में 40 सीटें हैं और बंगाल में 42 सीटें हैं। अपोजिशन की अगर स्थिति देखें तो कुल मिलाकर Tamil Nadu को अगर छोड़ दें हम अभी, तो Tamil Nadu में जो एक परफेक्ट अलायंस लगभग कांग्रेस पार्टी और द्रमुक के बीच में बन चुका है, शेष जितने सूबे हैं बड़ी सीटों वाले सूबे, जो वाकई देश में संसद में कौन कितना आएगा, लोकसभा में किसकी कितनी सीटें आएंगी जो तय करेंगे, जो एक तरह से सरकार की बनावट को निर्धारित करेंगे कि किसकी सरकार बने, अगर वहां अगर देखा जाए तो उसमें सिर्फ और सिर्फ एक सूबा बिहार बचता है, जहां ऐसा लगता है कि अगले कुछ दिन में हो सकता है कि चीजें ठीक हो जाएं। लेकिन Uttar Pradesh में बिल्कुल सारी संभावनाएं लगभग खत्म होती नजर आ रही हैं। जिस तरह से बसपा और कांग्रेस के बीच में बातें हो रही हैं, जिस तरह की डायलॉगबाजी खासकर बीएसपी की तरफ से हो रही है, उससे बिल्कुल नहीं लगता कि किसी भी तरह की समझदारी भरी भरा कोई तालमेल Uttar Pradesh में अब संभव है। जबकि चुनाव से कुछ दिन पहले लगता था, खासकर आप याद करें कर्नाटक में जब नई सरकार शपथ ग्रहण कर रही थी तो सारे के सारे अपोजिशन नेता, चाहे वो बीएसपी की सुप्रीमो मायावती हों, कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी हों, कांग्रेस की पूर्व अध्यक्ष सोनिया गांधी हों, सब हाथ में हाथ मिलाकर खड़े थे और अपनी एकता का, फौलादी एकता का प्रदर्शन कर रहे थे। आखिर क्या हो गया? किन वजहों से ये एकता, गठबंधन, मोर्चेबंदी, दलबंदी जो समाज में तो दिख रही है लेकिन दलों में नहीं दिख रही है, आखिर वजह क्या है? मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं परसेप्शन के भी मामले हैं, कहीं ना कहीं सोच के भी मामले हैं, कहीं ना कहीं रणनीति के भी मामले हैं। इन वजहों से कहीं ना कहीं यह भी संभव है कि लोगों की महत्वाकांक्षाएं टकरा रही हों। इन वजहों से मैं समझता हूं कि ये चुनाव बेहद जटिल और बेहद संगीन हो गया है। अभी हम देखें कि कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी वैचारिक स्तर पर मौजूदा जो लोग हैं सत्ता में, उनकी नीतियों के खिलाफ एक बहुत ठोस विकल्प या वैकल्पिक नीति सजेस्ट कर रहे हैं। उदाहरण में देखूं, आयुष्मान भारत को प्रधानमंत्री मोदी ये मानते हैं कि ये हेल्थ की सर्वाधिक शानदार स्कीम है, लेकिन राहुल गांधी न जाने कितनी बार कह चुके हैं कि आयुष्मान भारत एक बिल्कुल वाहियात किस्म की स्कीम है और हम इसके बदले यूनिवर्सल हेल्थ केयर की बात करेंगे। एजुकेशन को लेकर, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन को लेकर, वेलफेयर स्कीम्स को लेकर तमाम मसलों को लेकर राहुल गांधी पहले के तमाम जो कांग्रेस में नेतृत्व रहा है उसके मुकाबले ज़्यादा साफ और ज़्यादा लोकतांत्रिक नजर आते हैं। लेकिन स्ट्रेटजी के स्तर पर अगर देखा जाए कांग्रेस को कि अगर नीतिगत स्तर पर वो इतनी साफ है तो स्ट्रेटजी के स्तर पर वो क्यों आज ऐस उस तरह से पुख्ता नहीं दिख रही है? क्या कारण है कि लोग लामबंद हो रहे हैं इस सरकार या इस मौजूदा सत्ताधारी दल के खिलाफ, लेकिन दलों में दलबंदी का नेतृत्व जिस तरह से होना चाहिए था, खासकर बड़े दलों की ओर से, वो मिसिंग है। तो ऐसे दौर में जब ये चुनाव हो रहा है और उनको रिप्रेजेंट करने का दावा करने वाली पार्टियां, उत्पीड़ित समाज को आवाज देने का दावा करने वाले जो दल हैं, अगर वो एक साथ कदम ताल नहीं करते नजर आ रहे हैं तो क्या जनता इन सबको दबाव डालकर कहीं न कहीं एकजुट करेगी? और अगर एकजुट तब भी नहीं होते तो क्या क्या वो अपनी पसंद का सिविल सोसाइटी जिसे आप कह सकते हैं, एक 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 चुनाव में इस तरह का एक आंदोलन वो चलाएगी जिस आंदोलन के तहत वो अपने तय उम्मीदवारों का चयन करे जो सर्वाधिक बेहतर हों और जो विकल्प पेश करें। मुझे लगता है कि ये चुनाव इस बात को भी तय करेगा और अगर ऐसा कुछ तय करता है ये चुनाव तो मैं समझता हूं कि आज़ादी के बाद का ये अहम चुनाव होगा, क्योंकि बहुत सारे लोग जो सत्ताधारी दल के सदस्य रहे हैं वो भी कहते हैं कि पता नहीं भविष्य में चुनाव हो या ना हो, लेकिन इस चुनाव को जो लोग अब तक गंभीरता नहीं से नहीं ले रहे हैं उनके लिए भी सत्ताधारी दल के सदस्यों, कुछ एक नाराज सदस्यों के मुंह से निकली हुई ये बातें मुझे लगता है उनके लिए आगाह करने वाली हैं, उनको चुनाव उनको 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 चेताने वाली बातें हैं, बशर्ते कि वो समय रहते चेतने की कोशिश करें।